हेलो फ्रेंड्स मैं हुनिशा आज मैं आप सब के साथ बहुत ही टेस्टी कटोरी चाट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए चैनल पे न्यू है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए हाफ टेबल स्पून नमक लेंगे हाफ टेबल स्पून हम आजवाइन ले लेते हैं आजवाइन को थोड़ा सा क्रेश करके डालेंगे मैदे के बीच में हम थोड़ी सी जगा करेंगे और फाइफ टेबल स्पून हम ओयल लेंगे हमने रिफाइन ओयल का यूज किया है आप घ बनने लग गया, इसका मतलब है कि मोयन हमारा परफेक्ट है, हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, एक सॉफ्ट डो त्यार करेंगे, तो डो हमारा त्यार हो चुका है, हम एक बाउल लेते हैं, बाउल में रखेंगे, डग देंगे, डग के हम 15 मिनिट के लिए रेस्ट में रख दे है, एक्स्ट्रा पार्ट को हटाएंगे, कट करके, उसके बाद हम इसे लेयर्स में कट करेंगे, तो लेयर्स हमने कट करके त्यार कर लिया है, अब हम एक कटोरी ले ले लेते हैं, कटोरी में हम थोड़ा सा ओयल लगाएंगे, आज छोटी बड़ी कटोरी का यूज कर सकते ह और एक एक layers को उठाएंगे और पानी लगाते हुए पानी से हम चिपकाते रहेंगे बीच में हम पानी लगाएंगे फिर दूसरी layer रखेंगे तो पानी लगाने से क्या होगा कि layer एक दूसरे में अच्छे से चिपकेंगी और बिल्कुल भी खुलेंगी नहीं तो बिल्कुल ऐ जैसे ही आपको भी एक एक लेयर को उठाना है और एक चटाई नुमा कटोरी हम चाट के लिए त्यार करेंगे हमाट केमाट चाहँ जया जया है अगरी हम चाले क STEVE it पल्ड़़ा बना है हमारी है गपरा के लिए फटका दो स्बस्दर मेंम है और हैं तो आप देख सकते हैं हमारी जो कटोरी है वो बिल्कुल तयार है और extra part हमने कट करके हटा दिया है ऐसे ही हम same process के साथ दूसरी कटोरी भी तयार कर लेते हैं तो हम एक छोटी कटोरी लेते हैं इस बार मैं छोटी कटोरी तयार कर रही हूँ तो एक छोटी कटोरी लेंगे और थोड़ा सा oil लगाएंगे और same process के साथ हम कटोरी को तयार करेंगे इसका भी हम extra part हटा देंगे और आप देख सकते हमारी बड़ी और एक छोटी कटोरी बिलकुल तयार है और अच्छे से चिपका देंगे oil भी हमने गरम होने के लिए रख दिया था oil हमारा अच्छे से गरम हो चुका है gas की frame को बिलकुल slow करेंगे और कटोरी को हम fry करेंगे तो oil में हम कटोरी को डालेंगे और एक मिनट के बाद हम देखेंगे कि वो कटोरी छोड़ दे रही है तो कटोरी को हम बाहर निकाल लेते हैं और उसे अच्छे से पकने देते हैं slow gas में तो कटोरी को हम light golden होने तक fry करेंगे आप देख सकते हैं हमारे क्रिस्पी सी कटोरी बिलकुल fry हो चुकी है हम इसे बाहर निकाल लेते हैं ऐसे ही हम दूसरी कटोरी को भी fry करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी चाट की कटोरी बिलकुल त्यार है और यह ऐसी कटोरी है कि हम इसे खा भी सकते हैं और खाने में बहुत टेस्टी भी लगती है तो चलिए अब हमारी कटोरी तो त्यार हो गई हैं आप हम चाट बनाना स्टार्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं हमने चाट बनाने के लिए सारी तेयारियां कर रखी है हम अपनी चाट की कटोरियां लेते हैं और हम चाट बनाना शुरू करते हैं हम कटोरी में सबसे पहले बॉयल पुटेटो डालेंगे आप अपने टेस्ट के कोडिंग पुटेटो कम जादा सारी चीजें कम जादा कर सकते हैं थोड़े से हम बॉयल छोले डाल देंगे थोड़े से हम सेव डाल देते हैं थोड़े से हम कटे वे ओनियंस डाल देंगे थोड़ी से हरी मिर्श डाल देंगे थोड़ा सा धनिया डालेंगे और थोड़ा सा दही डाल देते हैं हरी चटनी डालेंगे लाल चटनी डाल देंगे मीठी चटनी है ये थोड़ा सा नमक डाल देंगे थोड़ी सी रट चिली पाउडर डाल देते हैं अपने taste के according कटोरी चार त्यार कर सकते हैं दोस्तों तो आप देख सकते हैं फ्रेंट्स हमारी कटोरी चार बिल्कुल रडी है देखने में भी बहुत प्यारी लग रही है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है एक बार आप भी try जरूर करियेगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे comment करके जरूर बताएं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को like करिये share करिये चैनल पे new हैं तो प्लीज चैनल को subscribe करिये bell icon को press करिये all पे select करिये जिससे कि आपको मेरी निव वीडियो का नॉटिफिकेशन मिल सके थैंक यू फ्रेंड्स